अब यहीं परोगे हमारे चाहने वाले जब हमारे साथ होते हैं तो हमारे अंदर कितनी हिम्मत होती है लेकिन जब उनके उपर मुश्किल आती है तो उतना ही डर लगता है हमारे आखरी पलों में ही हमें हमारे पुराने पल याद आते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बारी यार आगे सर, खाना खा रहे हो, खा लीजिए, सारे गाउं में दोबारा घूम कर आईए, मैं फिर पना कर रखूंगी फिर खा लीजिए, तभी आइने में अपनी शकल देखी है, क्या है? मौल्डर करने वाले खूनी के जैसी लगती है, तुम बदलोगे बदलोगे सोचती रहती हूं, दिन बदिन और बिगड़ते जा रहे हो, और इतना डाटने के बाद भी कैसे बेशर्मों की तरह खा रहे हो, जाने वाला तो उपर आराम से है, नीचे रहने वाले परेशानी जे तुम्हारे जैसा है सोचकर राजकुमार नाम रख दिया मैंने, और आप देखो कैसा गुंडे मावाली जैसा दिखता है सेट, वहां में पर्फॉमंस दिना है, एपियरेंस नहीं, वैसे भी इस मदीरा का इस गाने से कॉबिनेशन क्या है बिना मतलब का, उधर प्रोग्राम के लिए लेट हो रहा है, सुचकर सुदर्शन टेंशन ले रहा है, चलो चलते है, हरे भाई, ओर्ड वाइन का मेगा कनेक्शन किया है, जानते हो, धोनो ही अडिक्शन है यार, वैसे भी तु प्रोग्राम का टेंशन क्यू ले रहा है, वह तो राजू लेगा ना, वो क्या लेगा, वो पीकर तल्ली हो गया होगा, फोन ही नहीं उठा रहा है, पताने ही कहा न अश्र में पड़ा होगा, अरे, अगर वो नहीं पिया हो तो डरना चाहिए पीने के बाद मेरा राजू धर्मराज है वो वादा नहीं तोड़ता मैं इतना रिस्क उठा कर आई और आप लोग यहां अराम से गप्पे मार रहे हैं हेलो, लेने वाले जेड हैं हमें कुछ मत बोलो ठेक है चलो चलते हैं चलो, फोल ले लो चलो वाँ, मस्त लग रहे हैं तो ज्यादा ना चड़ जाए ठीक है ठीक है है सुन, जितना पीना है पीलो जितना खाना है खालो तुमारी मर्जी भाई, हमारा प्रोग्राम बहुत जबरदस्ट वा इसलिए हमें खुश रहना चाहिए बस चेर्स हमारा प्रोग्राम इतना अच्छा हुआ फिर भी तुम इतना चुपकी हो आप खुश हैं बहुत ज़ादा आप खुश हैं तो मैं भी खुश हूँ सुन, इसे रख ले तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी सुनिया हाँ मेरी सारी ज़रूरते आप पूरी करते हैं तो फिर इसकी क्या ज़रूरत है मुझे भी म्यूजिक बहुत पसंद है पर पापा को बिल्कुल नहीं हर बार छेपकर आना पड़ता है तुम हमेशा अपनी पसंद के मुताबिक रहते हो और मैं भी तुम्हारी तरह रहना चाहती हूँ और कैसी अपनी पसंद के मुताबिक अगर लाइफ ना चल रही हो तो लाइफ वेस्ट होती है हर चीज के लिए स्ट्रगल करना पुड़े तो फाइदा ही क्या है मैं चलता हूँ हूँ समहल कर जाना हूँ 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 इन सब में मैं ही सुन्दर हूँ इसलिए प्रफोस करते ही पट जाएगी ड्रॉप कर वक्त मैटर बता दूगा इस बाइक पर बैठने वाला या तो कोई बॉलिवूड स्टार होगा या भी मेरी सुनीता होगी चल भाग यहां से अरे काना भाग यहां से कितना लेट हुचुका है ना थोड़ा ट्रॉप करतो होगी क्या प्लीज प्लीज थैक्यू सुनीता येस अलो बीचे की सीट वर लडगी को इठाना है तो तेरा बैक्ग्राउंड मुझमूत करना होगा आया बड़ा चल ये मेरी बदनसीबी है कि तुझे बिठाना पड़ राहा है चल आप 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 इस सवाल को अच्छे से नोट कर लो ठीक है टाइम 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 जाओए आप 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 मा कॉफी आपकु मा कॉफी झाल झाल क्या हुआ अचानेक से कुछ सोचने लगी ओफिस में हो चाहे कॉलेनी में हो सब की नजर मुझ पर ही रहती है आखिरकार एक कुवारी लड़की जो हूँ इतना तो सोचना चाहिए न देखो मैं जानता हूँ तुम्हें कितनी तकलीफ होती होगी जब मैंने तुम से शादी के लिए कहा तब घर में पापा थे और अब मैं हूँ मेरे उपर मेरे फैमिली और मेरे भाई की जिम्मेदारी है वक्ताने पर ही शादी कर पाऊंगा रात को क्यों नहीं आया अभी तो आ गया हूँ ना तुम्हारे प्यार के लिए मैं उम्र बहर ऐसे ही खुशी-खुशी रह सकती हूँ लेकिन तुम्हारी बात ना सुनने वाले अपने भाई के लिए मुझसे दू रहते हो यह मुझे अच्छा नहीं लगता अब पत्मा सांच ऐसा है देखकर नहीं चल सकता है मेरे कमरे में तुम क्या कर रहे हो क्या कहा तुम्हारा कमरा है ने कम्मो को कमरा देना ही बड़ी बात है अब ज्रेसिंग जब तुम्हारे कमरे में है तो इसमें मैं क्या कर सकती हूँ मामी मामी क्या है देखो इसे मेरे सारा समान फेख दिया है हमेशा आपस में लड़ते रहते हो तुम लोग हेई इसका कॉलेज में पहला दिन है जाकर छोड़ के आ इसे कोई ज़रुवत नहीं है मैं केली चली जाओगी पर इसके साथ तो बिल्कुल नहीं जाओगी मत जाओ यहीं रह जाओ तुम दोनों की बचा से रोज मेरे सर में दर्ध होता है पर इसके साथ भाएगी कौने रे तू मैच के बीच में आकर हमारा मज़ाग खराब कर रहा है साइड में हट सुलकर भी खूर क्या रहा है हाँ अबे तू भैरा है क्या हाँ क्या सब्सक्राब माझ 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 मारा रहा है हुआ कर दो अब कर दो और ही घुए है यटभी ब делать क्यार इड yer ुई और एक अजас अँड़ trademark तोई पुआ क्कुरिया जो है increasing जल्सख ओर एंवा और दो तरो अखोल, करे, और को हेंगा? और को तरो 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 अरो तरो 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 कि अब आपआ कि अ हिदो आपा कि अब बहुआ है अब अ एवा है है अजय कि अब है अजय को अ अचते है अजय कि अच्छने मार खाने से ज्यादा ग्यू मार सूचकर परिशानी हो अचिर मारने का रिजन तो बताओ उस लड़की के जगे अगर मेरी बेहन होती तो वो माँ को आके बताती और माँ मुझे बताती तो मुझे तुम्हारे साथ यही करना पड़ता हूँ इसलिए मैंने पहले ही यह सब कर दिया तो मुझे अपनी बेहन को ने अबे तेरी तो भाई हम अपनी बेहन का पता लगा लेगे अब जाए और मार काएगा क्या अब आज प्योन को पकड़ काम करवाना ही पड़ेगा अब कहीं बेट कर रहा था तो यह माम लगया है तुम्हारा किसका तुम्हारे पापा या माँ का चाहिए मेराई चाहिए इंशुरेंस क्लेम करना है सार क्राइम को उसलिये तो पचास हजर लगेंगे यह तो बहुत जादा है कुछ डिसकाौन करिये ना सारे बालो का फ्रीमें देता हूं उस पर अपना नाम लिग देता हूं तब तब हसारे पैसे मुझे मिल जाएंगे तब अब आगाने यहें जो ज़ा याजे जिसर भाइया नमस्ते भाइया अरे चलो जाओना बहरा को बहलो में एक मिनिट बता किया आता हूं जरू जल्दी किजिए जी करता हूँ सर जी ठीक है आपका भाई नीचे आया है बोलो मैं बीजी हूँ थोड़ा वेट करने के लिए बोला है वेट करने के लिए अरे यह तो अब तक यही है पकड़ा जाओं तो दिमाग खाएगा और कितनी देर वेट करूं बता किया आता हूं रुको सर वहां पर आपका भाई वेट कर रहा है बुला लूं क्या बीजी हूं बोल दो मोबाइल में गेम खेल रहा है और बोलते हैं कि बीजी है भाया थोड़ी देर आओ वेट करने के लिए बोला है अरे बाप रहें बीजी है कि अ कि अ कि अ प अ कि अ कि अ कि कि अ भाया को एक और बार बता कराता हूं जरुरत में भाया अ कि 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 आप फ्री है फिर भी दो घंटे वेट कर आया वेट करते हुए गुस्सा आया ना तेरे बदलने का मैं दो सल से इंतजार कर रहा हूं मुझे कितना गुस्सा आना चाहिए क्यू आया यहां मुझे अजेंटली पैसे चाहिए तुमारी जरूरत पूरी करना तुमारे भाई की जिम्मदार ही है लेकिन मैं तुमारी हर जरूरत पूरी नहीं कर सकता देंगे या नहीं देंगे नहीं दूंगा और अगर होते तब भी नहीं देता देखो अजय, कही बार हमारी गल्ती ना होते होए भी, हमारी responsibility हो जाती है सर आप तो जो हुआ उसके लिए punishment देने के लिए या उसका explanation पुछने के लिए नहीं बुलाया है वो मारने से या डाटने से नहीं बदलेगा जब उसे कुछ से responsible फील होगा तब वो बदलेगा सो यू डू बन थिंग, कल अपने भाई को यहा लेकर जाओ मेरा नाम बोल देना नौकरी मिल जाएगी अब तुम बिल्कुल फिकर मत करो ओके? थैंक यू सर्व तुम कभी भी कोई भी ट्यून बजाओ बहुत हीट हो जाती है तुम्हारे अंदर एक मैजिक है तुम यहां अपना टाइम बरबाद मत करो मुंबई में म्यूजिक कंपनी में मेरा एक दोस्त है तुम बस एक बार जाकर उससे मिलो तुम्हारी लाइफ सेट हो जाएगी अरे क्यों हुआ? अरे बार बार तुम इस तरह उठके चले जाते हो आखिर इसका मतलब क्या है? देखो इस बार तुम्हें जाना ही होगा अगर ऐसा है तो आप ही चले जाएगे अरे? जरा समझाओ इसे क्यों इतना गुस्सा करते हो उन्होंने तुम्हारे बाले के लिए ही तु कहा है ना सिर्फ एक पर जाकर तु ट्रै करो अगर तुम्ही अच्छा लगा तुम्हारे जिंदकी बदल जाएगी तुम लोग के कहने पर वहाँ चला जाऊँगा मेरे लाइफ तो अच्छी हो जाएगी लेकिन मैं अपने मुताबिक रह नहीं पाऊँगा तुम लोग हमेशा मेरे बारे में ही सोचते हो तुम लोग उसे दूर कैसे रहूँगा वैसे भी सेट खुश हैं तो हम सब खुश हैं जहां सेट रहेंगे वहीं मैं भी रहूँगा तुम वारा इस टॉपिक पर बात मत करना हूँ राज राज सुनो तुम हमेशा बाहर ही खड़े रहते हो एक बार अंदर भी तो चलो इस जनम में मंदिर जाना तो मुश्किल है अगले जनम में देखूंगा जैसी तुम्हारी मर्जी शशी बार अंदर बार इस जनम में देखूंगा जैसी तुम्हारी में देखूंगा अगले जनम में देखूंगा जैसी तुम्हारी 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 में देखूंगा यह यह राजू यह राजू क्या हुआ तुमने कहा तह इस जनम में कदम नहीं रखूँगा हाह। हरे भगवान यहा है वहा कहा देख रहे हो कुछ नहीं आप जाएए नहीं आता हूं शेह हमेशा इसने मूव वुलाकर खुसे से देखना छोड़कर हसकार एक बार मुझसे बात कर सकते हो ना वैसे भी तुम्हें यहां नहीं बल्कि वहां रहना चाहिए क्या कहते हो मना करने पर उसके साथ भेज दिया वहां उसने किसी और कुमारा और वहां मुझे सस्पेंड कर दिया ए तु चुप रहे क्या हुआ बेटा ऐसे क्यों बैठे हो तुम खाना क्यों नहीं खा रहे कल राजू स्कूल के ओफिस आया था कल सुबे उसे रेडी रहने के लिए बोलना उसके लिए जॉब को इंतिजाम किया है खुदी बता देना मा वो कभी भी मेरी कोई बात नहीं सुनता है मा बात यह नहीं है कि मुझे उसके वहवार से बुरा लगता है बस चाता हूँ कि उसे जिम्मेदारी का हिसास हो जाए मा उसे आप ही समझा देना थोड़ा तो खालो बेठा काफे टाइम हो गया तुम अभी तक सोही क्यों नहीं टाइम हो चुका है यह सोचकर या मैं ठाक गई सोचकर नीन नहीं आती है बेठा जब जब मन शान्त होता है न तब ही सुकून की नीन आती है बेठा अब क्या हुआ इधर आ बैट मैं बताती हूँ बैट पहले कैसे रहता था तू जब रेडी होता था तो राजा बेटा जैसा लगता था और अब देख यह दाड़ी यह हाल तुझे खुश देखकर कितने दिन हो गए हैं बेटा कितने साल बीद गए हैं मैं तुम्हारा यह हाल नहीं देख सकती तेरा भाई बेचा रहा हूँ वो अकेला ही इस परिवार की सारी से मैदारी निभा रहा हैं सब अकेले ही कर रहा है मुझे सच में बहुत बरा लगता है बेटा तू, मैं, तुम्हारी बेहन उस अकेले की पगहर पर निर्भन उसने कभी कमी रखी है क्या उसने तो अभी तक शादी तक नहीं की इसके बारे मैं कभी सोचा है तुम्हें मेरी बात समझ में आ रही है उसने तेरे लिए एक बहुत अच्छी नौकरी देखी है मेरा सोना सुबह उठकर रेड़ी हो जाना बेटा वो तुझे लेकर जाएगा अब जाओ आराम करो ठीक है, जाओ, जल्दी से सो जाओ जाओ ठीक है मा कुछ नहीं हुआ आ रहा हूँ क्या हुआ अभी तक त्यार नहीं हुआ जाना का है कहा जाना है, माने तुझे बताया नहीं किसके बारे में किस बारे में क्या मतलब राट को इतना समझाया था क्या समझायी थी अभी कुछ याद नहीं आ रहा है अरे सुनो, ये क्या कर रहे हो अरे सुनो, देखो सब देख रहे हैं सुनो, कहां लेकर जा रहे हो इसे, मेरी बात तू सुनो, सुनो मा रुको अजे, ये क्या कर रहे हो, सब लोग देख रहे हैं तुम्हें तो क्या फर्क पड़ता है, हमारे घर की इजद को पहले ही ये सड़क पर ला चुका है देख ये रहा है, लाड़ी बना इसकी अपने मर्जी का मालिक हुम है, वो तेरे भले के लिए बोल रहा है, दाड़ी कटवा ले आकर है है रुझाओ शेये सहा है, नुक्वाल एकषण है, भॉल बोडेल की बेटिंग लगाई है टुचितिंग मत कर थो है चीटिंग कान कर रहा है, बताओना इसको सेट अर यार तो खेलना है विए आप यसे एक सपूर करते थे हैं हुँँआ फेल तो आराम से पाउडर जादा है, हाँ ठीक है योर टन अरे, मेरी बारी है हे, क्या हुआ? यह जोट कैसे लगी? खूण निकल रहा है वाजबा हे राजू, क्या हो गया? माइक सलिप हो गई जी अब लाओ दो खुश नहीं हुआ बोलते हो देखो, कितनी गहरी चोट लगी है थोड़ा ध्यान से ड्राइब नहीं कर सकते हो, क्या? इतनी ज़्यादा ओवैक्टिंग क्यूं कर रही हो इससे मैं एरिटेट हो रहा हू अरे, एः, राजू कहां जा रहा है? बिटा उसकी बात कब बुरा नहीं मना तुम तो जानती हो उनों से उसके गुस्सी के लिए बुरा नहीं लग रहा उसकी चोट देखकर तकलीफ हो रही है प्रावट झारा यह झारा नहीं जारा नहीं तुम तुम प्रावट आड़ो, आड़ो, आड़ो हाई मेडम मेडम हमें भी प्यार से देखो मेरे साथ आजाओ, चान भी देदेंगे हम क्या हम सब एक साथ नहीं, एक एक करके प्यार करेंगे तभी तो हमें मसा आएगा ना मैडम चुप क्यो हो हाँ, हमें भी तो थोड़ा प्यार दो क्या नहीं भी तो है क्या भी तो है भी तो हाँ अजय बहुए कुछे अजय थो बहु मुटश झौस नहां थो एकान का रसा ड़र जब हो तक बढहे अपक्पन हो उपकान का तो आजए राओ गयां प्टो को आजश बहु का हुए तो Сबसाद़ कि अज़ कि अजए दिय भीक कि अज़र को एक तो अख़ अख़ जना नप जब एफ़ एई गुझा जब करेंगे जप एगू ऑुछ एज एग। पर भाल एक हुआ है पर जह हुआ है मावी भाईया को इस बारे में मत बताना खुश रहा हूँ अब पैसे लुटेगी यह तेरे पास बहुत है यह बिचारा सारी जिम्मेदारिया निभाता है तुम भी लो माँ तुम ले लो बिटा सुनो यह आ गया है इसको बांदो नहीं तो यह फिर से बाहर चला जाएगा इतना बिजी जो है एक और राकी रहनी चाहिए ना बांदने के लिए यह क्या है यह तो तुम्हाब भाई है इसके लिए नहीं ख़एगी लिदार बहन उसका सहरा बनी इसली राखी बांती है अगर भाई-भाई प्राब्लम भेहुत खरआब लगता है उसको मैं नहीं बादूने क्या उस्ने क्या किया है वह उसकी प्राब्लम है कि अफिस जा रही हूं पापा बेटी एक मिनट प्यार को शादी में बदल कर जिम्मेदारिया निभाने जितना बड़ा मन बेटी होने कि नाते तुम्हारे पास हो लेकिन प्यार को मान कि इतने साल बात भी अपनी बेटी की शादी नहीं करा पाया इसका मुझे बहुत दुख हाई हे तुम यहां कैसे राजु भाया है क्यों क्यों मतलब राखी बांदने आई हूं क्या उसको इतना हैरान क्यों हो रही हो तुम्हम सस्पेंड होकर घर पे हो ना इसलिए तुम्हें कुछ नहीं पता कॉलेज आते तुम्हें पता चलता तुम्हारा रेंज क्या है कॉले एलो, इधरा? तू, तू इधरा? आज़ा, आज़ा क्या, नहीं हो हाँ? आज़ा, सर, फर्स्ट यर मेकानिकल मेरा मतलब तू मेकानिकल या बॉटनिकल है यह नहीं है मतलब तू, फ्रेश और मेंटेंड है साइलेंट खड़ी है मतलब इसे भी अपनी बातें अच्छी लग रही होगी साइका होई, बिना पर्मिशन लिए जाक आ रही है रोट तू भेरा है क्या हाँ? बहन की प्रॉबलम पर रियाक्ट करने वाले भाईयों को बहुत देखा है मैंने लेकिन बहन को प्रॉबलम होगा ये सोचकर पहले ही रियाक्ट करने वाला भाई वो सर्फ तुम्हारे घर में देखा है इसलिए ऐसे भाई को राखी बाद में आया हूँ सब्सक्राइब कब वेट कर रहूं कर रहूं कॉल कार रहूं तो कट क्यूं कर रहू है अज रक्षा बंधन है भाईय। साल में सिर्फ एक बादा है आज के दिन अगर बहन से राखी नहीं बंदवाई तो भाई की जिंदगी बेकार यार ये ले राखी का लड्डू मुझे ये समनी खाना है चल सड़क पर क्या खेल रहे हो चलो बिटा सौरी बिटा तुम बुरा बत मालना चलो तुम लोग भी ये मेरे लड्डू मालना बता है इतने सारे ब्रैंट सुबस्पर कौन पीता है यार अरे कहा चला गया और कलर है क्या है देखाता हो हँ अच्छा मैं तुझे वहां ढूड़ रहा हूँ और तू यहां इस लड़की को देख रहा है अरे यार सुनीता से मेरी सेट्टिंग कर वादे मैं कब से ट्राइ कर रहा है यार इस दो एक है यारे सक थरी यारे सारी वहां वारे सारी कर दो कि कल दो है इसानी सेटी काम इसा ठाव खर रहा हुआ वहा है! झाल झाल एग जा परें झाल धर हिए जाँ हुख पर खाल भाल हुख वह एच को भाल हुख हो हुख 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 जग पुआ दो तो अजू अजय खुआ तेंड prisoner वाष अजय आभ 온 पैर है बनिया है है थीर कि अरे हॅ यह अरे हुर्प्छ देव दुसे अरे ज थोड़mill चों़ स्पीछ ऑर लंदुमें था देवल भरे मार्केट में लड़ाई सब के सामने गुंड़ागर्दी करोगे और मैं चुप रहूंगा सर सर हमने कोई जगडा नहीं किया सर वो लोग इस लड़की को छेड रहे थे इसलिए इसने उन्हें मारा आप बताई यह सच क्या रहा है चलिए बताईये हमारा इस जगडे से चलो बेटी अब सर आप मेरी बातों सुनिये तुम्हारी बक्वास बंद करो चलो स्टेशन बलाई का जमान नहीं है कितनी महान लड़की से प्यार किया है तुने फालो करने पर भी तुझे देखती तक नहीं तुमने उसके लिए जगडा किया और उसने बिना सोचे समझे तुम्हें यहां भीज दिया ठीची कैसा प्यार है पता नहीं क्या हुआ खड़ा हो जा सर आये हैं मार्गिट तुम्हारे बाप का है इतना सारा नुकसान कर दिया सर वो क्या है उस लड़की को ए चुप यह तो शकल से ही मवाली लगता है ए अवलदार सेट इसे अंदर डालो और केस फाइल करो सर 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 मैं इससे जानता हूं सर जरूर कुछ गलत फेमी हुई है यह बहुत अच्छा लड़का है सर प्लीज इसे छोड़ दीजी इस बार इसे छोड़ देता हूं अगर फिर से जगड़ा किया तो अंदर डाल दूगा थैंक्यू सर ए अवलदार इसकी डीटेल्स लेंके छोड़ दो चल थैंक्यू सर धन्यवाद सर शलो हाँ है राजू कुस्तो बोल आखिर लफड़ा क्या है यह सब उस लड़की की वज़े से हुआ है कौन लड़की अरे अब यह इतने गुस्से में कहा जा रहा है चल पाँ तो है कौन मेरे बेटी पे हाथ कैसे उठाया यूँ गुछसा आ रहा है इससे भी तस कुना सादा गुछसा मेरे अंदर है इतने दिनों से इसके बीछे पागलों की तरह घूम रहा हूँ जानते हुए भी हर रोज मुझे एक नए इंसान की तरह देखती है इसे अगर कोई प्राबलम होती है तो रियक्ट मै करता हूँ इतना सबौने के बाद भी नहीं बोलिया पागले क्या तुम्य समझ और यह रहां से आकर तुम समझ सकियो अपने आपको दो कर रहा हूं ना उससे अच्छा सुनो आखिर हुआ क्या है जाने बिना आपस में लड़ने से अच्छा है यहां खड़ी आपके बैटी से पूछने की हुआ क्या है उससे पूछ लीजिए वो सब कुछ बता देगी मैंने तुम पर हाथ उठाया इससे तकलीफ हुई होगी लेकिन मेरे सामने तुम उस पर हाथ उठाओ गए तो क्या मुझे तकलीफ नहीं होनी चाहिए मैंने सही किया या गलत ये बात मैं नहीं जानता लेकिन हर माबाप अपनी बेटी की शाथी किसी भले लड़के के साथ करके अपनी जिम्मेदारियों से मुक्त होना चाहता है किसी भी कारण से अगर बेटी रात को देड़ से घर आये तो हमारी सांसे रुख जाती तुमने उस पर हाथ उठाया और उसने तुम्हें कुछ नहीं का यहीं सोच रहे है यह उसका प्यार है कि वो चाहकर भी कुछ नहीं बोल रही है छोटे बच्चों में भी डे बाई डे मैच्योर्टी आती है बात को समझने की कोशिश करना मेरी बेटी चाहे कितनी भी बड़ी हो जाए किसी भी बात को समझ नहीं पाएगी इसी वज़ा से उसने तुम्हारे साथ ऐसा किया यह जान बूझ कर नहीं किया मैं तुम से हाथ जोड़ता हूँ तुम यहां से चले जाओ चाहे वज़ा कुछ भी हो मेरी बेटी के गालती के लिए मुझे माफ करना चलो राजू दुखी मत हो बेटा वो लड़की दिखने में तो सुन्दर है लेकिन कोई सोच भी नहीं सकता कि वो प्रॉब्लम में उसे भूल जा शायद तुआ जाने में उसे चाने लगा था मैं उस लड़की से बहुत प्यार करता हूँ वो लड़की प्रॉब्लम में है तो मैं उसे छोड़ दू ये कैसा प्यार होगा सेट उसकी खुबसूरती देखके उसका पीछा नहीं किया मेरे लाइफ में वो लड़की मुझे दुबारा मिली है वो कोई और नहीं है सेट दो साल पहले जिसे मैं प्यार करता तो मुझे है ये तुम क्या कह रहे हो मतलब तुम उसे पहले से जानते हो बोलो राचू हाँ सेटू सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि वो भी मुझे जानती है पूरी बोतल को एक सास में बिना पड़ेगा डी वान टू थ्री झांट .... पहसला चाँ पहसला फटीं लगज़ू लगज़ू जजज़ आज़े जाना भी शसी क्यों बे तरकार भागराया क्या आलल जुण मेरे बच्चों इस पवित्र होटेल में तुम दारू पी कर जगणा है करते हो बच्चों मतलब मैं ही तो आपका एक लौता हूँ है प्रभू एक पवित्र पुत्र मांगा था ऐसा पवित्र पुत्र क्यू दिर दिया मुझे बगवान आपी ने तो भी जगणा क्यू वाहा इस शची नहीं सर पहले जगणा शुरू किया था क्या का मैंने जगणा सची तुम पीते हो इस कॉलेज में सब जानते हैं चाहे कुछ भी हो दोनों एक हो जाते हो यह भी पता है इसको यही पर फुल स्टॉप लगाना चाहिए आमेन तुम्हें होस्टेल से जाना होगा मैंने सची को जाने कहा था आपने ही तो कहा था चाहे कुछ भी हो दोनों हमेशा साथ में रहते तो अब भी है मैं जानता था कि तुम लोग मेरी बात नहीं मानोगे इसलिए इसके फादर को बुलाया है अब तुम लोगों का जो हाल होगा हेलो सर गुड़ मौनी अब तक जो मैं ना कर पाया सर उसे आपने कर दिया मैंने कितनी बार का तुम लोग यह होस्टल छोड़कर चले आओ हम सब मिलकर एंज्वाइ करेंगे लेकिन इन लोगों ने मेरी बात नहीं सुनी सर अब मैं देखता हूँ प्लंप चलेक से आप अजाव नियुक फूझा कर देखते है यह जैसटल किरिया नियूकर्स की दार्ष Любा के लिए लोगे फूल्यू फूल्यूल्यू फूल्यूमननननन स्विर्ण गजैस सोचल डिस्टेंसिंग और मास्क पहना जरू है को दूर है मुझसे शूर हाई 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 तेरे चेहरे कुछ अगया है राहना का गई है क्या गाल एक तब गुलाब की तरह अरे फ्रेंड्स का तुम लोग यार आई शादी है मेरी हाई सप्राइस किट बेच दिया क्या मैं गिफ्ट ओपन करके फोन करता हूँ हाई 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 बुर्खा गलो वाव गिफ्ट का है मैं ही गिफ्ट आप गिफ्ट हो मेरे फ्रेंड्स भी टू मैच है सुनिये ना रॉंग टाइम है इस वक्ता मेरा मन और मैं अपनी पत्नी के लिए समर्पित है आरे गुदगुदी आप अ मुझे जाओ अ क अ मुझे जाए आरे जरूच कॉसक्प अछा अगा एम विश्चा कमो जाएगा पूरी बॉड़ी तेरी जाएगी और जमाड़ी कॉइक ADA बेच एगा अ है कुज में हां एकश्चीूज मे हेलो मेडम, मुझे इस बुर्खा का सिस्टम बहुत ही पसंद है, इसकी खासियत यह है कि यह बहुत फ्लेक्सिबल ड्रेस है, और एक्छिली क्या है कि मैंने आपके ड्रेस की तारीब क्या की, आप तो मुझे मर फिदाई हो गई, बहुत अची बात है, फिलाल थोड़ा कंट्रोल किजे, पॉब्लिक बहुत है, बैसे में, लगता है अब बाज नहीं आएंगी, लगता है अब सणी लियोनी के फैन है, एक मिर्था पहले किस से सर, सर, जदी करो, जदी लाप, और सो फढ़िया चलना है, और तो तुहारा काम दंदा कैसा चलना है, सब चीज़े ना, आप क्यासी वासी डॉक्टर वन गया, अरे तुम सब लो कहां जा रहे हो, नमस्ते जी, अरे क्या हुआ इसे, चकर खाकर नीचे गिर गे, लेकर जाए णटार कहोना, क्या हुआ है, स Ihnen पुछां जाओ, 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 जिल खाओ, सब्क신्चान पेट के हहता है, कि इनव्डी करे तुम्हें, म३ें, और ना हो यह रेकर जाओ, ने करेसिये वासी आओ जाचाशा जी, पीटी, बुला दिखाई नहीं दे रहा है। किलर के अजय है? इसका मतलब इन लोगोंने दूले को किर्णाप किया है। तुम्ने देखा वहामें फॉलो कर रहा है। कॉन? एई! हाँ, तुम्हान? अभ यह कहां सा लागै? अब क्यों आप लोग और मुझे क्यों किड्नाप किया है मेरे पापा के पस कुछ पैसे वेसे नहीं है वो तो एक किसान है किसले सिटी बजारी हो कौन आने वाला है देख लो फातिमा पुलबॉल यह सब तुमने करवाया है ऐसा नहीं है जी इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो आप जानते हैं न मैं आपके बिना नहीं जी सकती तुम से शादी करोंगा तो मारने की धंकी दिये पापा ने मरने से किसे अकबर या अजरु दिन से शादी करके एक दमदार बैच्चे को पैदा करके उसका नम मेरे नम से रख देना इससे ज्यादा मुझा और कुछ नहीं चाहिए एक बर मेरी बात सुनो जी एक बोला ना नक्को एई यह क्या बोल रही हो तुम रोई जा रही है इसकी शाद दुनिया भर का प्यार देते हैं पूरी दुनिया में तुम्हारे अलावा और कोई नहीं ऐसा बीहेव करते हैं इतना प्यार देनी के बाद हमें चोड़ कर चले जाते हो इसकी बाद हमारा क्या होगा इस बारे में सोचा है अब इसका क्या हाल होगा इसे कुछ भी ना हो इस जादी कर ले ना यहां यह लो मंगल शुत्र पेना पड़ेगा हाँ मंगल मांगालाई हमको अपनों में लूटा गवरों में कहां तंथा मेरी कष्थिती दूभी वाहां जा पानी कम था मैं तुमसे प्यार करता हूँ बुलबुल लेकिन मेरे पापा जाती वाद मानते ना इसली मुझे ऐसा करना पड़ा लेकिन अब हमारी शादी हो गई है अब हम टॉम जैरी की तरह एकदम खुछ रहेंगे लो पापा तू इस लड़की से इतना प्यार करता है अगर बताया होत खड़ इंचिये बताजी गव्hö सी अबेस यू अब को यूआ य बहलगो यू आपको यह आटी है और इंड़िरी हम अब कर दो हमार आ देंड क कर दो है सब्सक्राइब. अब्यावर्ट. अब्यावर्ट. देड़्यूएट. वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस इस तेरी तो मैं ए ए, मिरा नीचे नीचे कर दिपता नहीं है क्या कैसे चलाती हो मैंने देखानी I'm so sorry क्या sorry निकलो बार निकलो sorry ji प्लीज समझने की कोशिश कीजिए मैं थोड़ी घबराहत देखा वैसे चलाव रुक जाना यार बेजारी लल्की है sorry बोल ली है जलने लटी सो जाने लटने इस ओके छोड़ने यार चलने जाने जाने दे चलने जाने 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 बेजाए जाने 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 आपका ब्रस तांक्यू भाई भाई कि रजूए जो जो तो यह सोशी है हब हुँ है आप नहीं एक हमस्तों च पहल में नोगा हमें एक डिशे यह अच्ट कुछ चोलो बिटा के काटम एक्चली केक कट करने से पहले मैं कुछ कहना चाहती हूँ इस भाग दोड़ भरी दुनिया में सब अपने अपने कामों में बिजी रहते हैं इतने बिजी वक्त में भी हमारा खयाल रखती हैं और कोई नहीं हमारी माँ हमारी हर मां को पूरी करते हैं और हमारी हर जरूरत का खयाल भी रखते हैं हमारे पीछे रहकर हर वक्त हमारा सपोर्ट करते हैं वो और कोई नहीं है पापा आई लव यू पापा यूर दबेस्ट प्यारी में थैंक यू चलो अपके कट हेई लेट्स प्लेए ट्रूथ और टेर वो टेंजर वाला छोड़के कुछ इजी दो ना है यार वैसे भी मेरी शादी हो चुकी है ना मेरा जानू मारता है देखो ऐसे बहाने मत दो हम ट्रूथ और टेर खेल रहे हैं करना पड़ेगा ओके जड़ा उधर देखो पीते हुए कोई लड़कड़ा आ रहा है उसके हाथ का शॉट पीना पड़ेगा कम ओन मूँ कम ओन या हैपी बर्टे थेक्यू अरे यह गाली कासे हो गया वू यू दिए एट वेल बले कम ओन शाशी उस दोड़ से नेक्स जो भी आएगा तो मियों से किस करना होगा वाट येस मी येस करना पड़ेगा करना पड़ेगा ये शाशी शाशी मैं तो करी काम से अब क्या हो काम हेएई देंड आती है री आती है और आती है ऐसी पाइपैसमी और पाटे रामसे कदे, अबक्री पाटे भाट्द पापा, बेटी, मैं कॉलिज सब ड्रॉप कर दूँ क्या, क्यों पापा, मैं चली जाओंगी, क्या हुआ पापा, ऐसे क्यों देख रहे हैं, कुछ नहीं बेटा, बश्पन में जब मैं तुम्हें स्कूल छोड़कर वापास आता था, तो मुझे बहुत तकलीफ होती थी, अब तुम घर छोड़के जा रही हो, तो बहुत पूरा लग रहा है, अभी से इतना दुखी हो रह जाए तुम जाओ, पापरी आज तो हम चले गए, क्या हुआ रुक्यों गई, रागिंग, क्या रागिंग, तुम्हारा गैंग कब कामाएगा हां, हमारे गैंग को देखर आपको डरना जाहिए, तुम्हारे हो तुम्हारे हो तुह कैसा डर, चलो, लेट्स को, पावडर अलो, अलो, वीडिस, एधर राओ, आओ, आओ, इतने समार्ट इंसान बाइक पर बैठाय है, और अर इतने दूप में रागिंग और तुम्हester ने रागिंग निहए, दुम्हें नहीगें हो तुम्हें नहीं जाहिए तुम्हें हो सं मार्त केसे हो स्क्ते हूँ, जाँ तुम करने से बहुत जलने लगती है राइट नाव मेरी पर जल रही है इसले काजल आखों पर नहीं अपने चेहरे पर लगा कर गुमती रहना चल निकल टेरी चल निकल डबल लेकर गहीं की है है प्लीज कम नाम क्या है शर्शी सर लुक्स में कुछ खास नहीं ठीक ठाक हो एवरेज हो बट कबर के लिए कौन से कॉस्मेटिक सी उसकरती हो तुम रोकियो रही हो है मुझे नए लोगों से बात करने में डर लगता है ऐसे में रागिं का नाम सुनका डर लग रहा है डरी जाओ ना तो मेरे फ्रेंड उन्हें भी साथ लेकर जाओ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो करने को कहा तू करना पड़ा सौरी ठीक है एक दिन मैं भी असा गेम खेलूंगा जब मेरा तरन आएगा तब मैं बताऊंगा थांक यू क्यासा है तू अच्छा हूं भया शाशी कैसा है बहुत अच्छा है अच्छे से बढ़ाई करना टाइम वेस्मत करना एक मिनिट बहन से बात कर हालो भया और दोगा रहे हो यहों मेरे आने के लिए पूछी या फिर अपने गिफ्ट के लिए अरे आराम से लगता है तुझे चड़ गई अरे आज आपके आने के खुशी में ज़्यादा पी लगता है आरामसे बेट ज़याए। आरामसे, आरामसे समलकर. आपको देखके में बहुत हैरान हो जाता हूँ. आपका बेटा आपके साथ बैठ के पीता है और आप उसे कुछ बोलते ही नहीं? वो सिरफ मेरा पेटा नहीं है, दोस्त है. सिर्फ बेटा मानूंगा तो मैं उसे कंट्रोल करने लगूंगा और अगर उसे दोस्त मानूंगा तो उससे बस वैसा ही बेवार करूंगा मुझे और कुछ नहीं आता था तभी मेरी जिन्दिगे में जोती आई और नाम की तरह ही उसने मेरी अंधेरी जिन्दिगे में उचाला भरती और केस्ट्रा बहुत अच्छा नहीं चल रहा था फिर भी हम खुशी से जी रहते हैं एक दिन उसने इसे जन दिया और खुद मौत की गोद में चली गई अचानक मेरी जिन्दिगी थम से कई थी मैं फिर से अकेला हो गया था मैं मरने की सोची रहा था कि उसी वक्त ये रोया और मुझे जीने की आज चेकी और फिर मैंने सोच लिया कि आज के बाद इसे मैं कभी भी रोने नहीं दूगा और मैं सिर्फ इसी के लिए जिऊँगा नुकसान में चल रहे औरकेस्ट्रा को बंद करके मैंने जौब पकड़ा और इसे मैंने हमेशा खुश रखने की कोशिश की लेकिन सिर्फ पैसों के लिए काम करने की जगे जो अपनी खुशी के लिए काम करता है उससे बहुत सुकून मिलत है और म्यूजिक मेरे लिए बस वैसा ही कुछ है अच्छे एक बात बता तेरा किट्ना पाला पती तुस्से प्यार करता है यह तॉर्चर करता है मेरे चानू उधर आगया देख हाँ माड गई मैं बहुत हो गया बैट जाओ बिना पुछे गोड मॉर्निंग गोड इवनिंग तो अच्छे से बोल लेते हो लेकिन कोई क्वेस्चेंस पूछो तो उसके आंसर नहीं दे पाते हो यह क्या तुमारा नाम क्या है गाओ कौन सा है क्या करते हो पूछ कर मुलाकात करते हुए पढ़ने वालों में से मैं नही यह तुम्हीं नहीं है आंसर पोड़नूंगा मेरी तरफ देखो लूझा है cmdmastr atmr srcikt professor of this college यह क्यो आया है jie professor तुने पहले क्यों रही बताया तुम्ने मुझसे नाम पूछा ता लेकिन काम नहीं पूछा ता इसले नहीं बताया मैंने तुम्ही तो फसादिया मुझे, चुकन, फातिमा, वो इसके सुने सुनी लगती है, एक्स्क्योज में, एक्स्क्योज में तुमसे, हलो, स्टंड अप, मैं, तुमसे, उठो, रिवेंच के लिए कही दिनों से इंतिसार कर रहा था, बहुत ही अच्छी जगा पर मिल चुकी हो, मैं, रॉबरी कर के पुली स्टेशन में चिपने की अच्छी कुछ मत कहिया जी, यह मेरी फ्रेंड है जी, हमोश, रिलेशन्शिप्स रियल स्टेट में चलते हैं, इस इस कॉलेज, आम दे प्रोफेसर और यॉर माइ, स्टुनेंट, चलो उसे अंदर डालो, यह दोसे अंद आम, तुम्हे मेरी नोस पर मारा था, उसका पेन कैसा था जानती हूँ, वन डे नहीं, टू डेज नहीं, फोर येर्स रहोगी यहीं पर, नर्ग दिखाऊँगा तुम्हें, कहीं तो सुना था, यार, म्यूजिक इस सपोस्ट तु हैपन, तु हैपन है, यार, सोचता था कि म मेरे साथ पैदा होने माले एक एमोशन है, ये बात मझे कल समझ में आई, तहाँ यार, लाइफ में कम्रोमाइस तो एक एजस्मेंट है, और पुरी लाइफ रहे तो पनिश्मेंट, म्यूजिक डैड की जान है, उन्होंने किसी भी कंडिशन में छोड़ा हो, और उसकी लाँगा, लेट सादेबेंट, अगर हमें जिंदगी में कुछ हासिल करना है तो हमें अपनी कमजोरी को हराना होगा, अकेला पन किसी भी इंसान को शराबी बना जेता है, यार, मेरे होती हुवे तो खुद को अकेला मेहसूस कर रहा है, खाती वक भी फोन पर, फ्रेंड है म कल कॉलेज में फ्रेशरस दे है, में से जाया है बहुत अच्छा अपने किया, रियली वेरी वेरी नाइस थाइंक यू, पर आपके जितना नहीं से यूजिक इतना हसान ही होता, लोगों को पसंद है उतना काफी है, बाइद अवे, आइम शशी, वट अ सप्राइस, मेरा नाम भी शशी है, हाँ, मुझे जाना चाहिए, लेट हो रहा है, बाइ, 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 ये, शरम नहीं आती आपको, एक लेक्चरर हो कर लड़की को छेड़ते हुए, देखो, यहाँ पर दो बाते हो रही है, एक तुम्हारे बताने तक बता नहीं चलता है कि तुम लड़की हो, और दूसरी बात, अगर चेड़ना यह तो घर मेरी वाइफ उसको छेड़ूगा लेकिन उसको छेड़नी की ताकता मुझ मे रही नहीं आपनी मम्मी को बुलाँगी, हाँ तो मैं अपने पापा को बुलाँगा, अजीव फैलोजनेशन ही इनका, अच्छा तो ये, इसका काम है, चलो, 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 अब ही देखता हो तुझे, आज तो बह अच्छा इतना कॉंफिडेंस है, तुम्हारी बदनसीबी है, अरे, काह मझा है, सबके सब के बताया विश्तमाल का के सब तुम्हारी बद्दू कार काम पे शुटकी बदेग, आज़गा कार कुछ बदाने के लिए चुटकी बजा रवे तुम्हारी थुटकी बजा था था मेरे जिप नहीं नाड़ा है यार एक लड़की मुझे सता रही है दूना बताई वो कॉन है अस्तों में जिन्दा काड़ दूलगा अगर यहां पर कोई स्टार है तो प्लीज जरा मेरे सामने आजाई है अब इसी क्लास्की है एक पार्च मिट भाराएंगी क्या मुझे तुरा करने इसी के साथ कर नी है मर्डर जैसा कुछ नहीं करना रागिंग करना बस और क्राइप पूलीस के सब्सक्राइब होगा अब ऑधिसमें प्लाइप मुझे पता नहीं था अगर मुझे पता हो था कि आप इन मॉले तो मैं अभी इन्माब नहीं था ओख ओ इनोसेंट की तर तरफ गूमके कर, सही सही कर. गुड मॉनिंग सर्व. आपसे थोड़ी बात करनी है, सर्. क्या है बॉल? परस्नल मैटर है, सर्. बहुत बात करनी सर्. जब देलें, मुझे ही नहीं पता है, फिर भी सब लड़किया मुझे पर विदाया. बुलाया मुझे, मेरा परस्नल है, तो इधर ही रोक. तुमने जब अकेले में बुलाया तभ ही मैं समझ गया के तुम्हें केस चाहिए. अगर फिर किसी लड़की के साथ रैगिंग किया नहीं दीदी, गभी नहीं करूँगा दीदी. अगर यह अघख भी वें दीदी आपको गई प्रापल्म में तो एक चुटकी बजाहिए मा जाओंगा, अपकी चुटकी मुझे सुनाई नहीं दीदी. वो क्या है ना, आज वो गेम मैं खेल रहा हूँ, डियर आया है मुझे हाँ, नहीं सर, प्लीज मना करो कि तो मैं हार जाओगा उस दिन मैंने तुम्हे जीताया था, आज तुम मुझे जीता दो प्री, सर, नहीं, सब देख रहा है है, सब लोग आखे बंद करो, आखे बंद करो है बुल-बुल, तुम्हें अलग से बोलो मैं, आख बंद करो ऐसे नहीं, ऐसे, बंद करो सब में आखें बंद कर ली हैं अब हमें कोई नहीं देख रहा है चलो आजाओ हाँ ओके मैं करता हूँ हाँ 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 हेलो राजसर के लिए क्लास में पूछा तो पता चला जहां शशी सर होंगे वो वही मिलेंगे शशी सर के बारे में पूछो तो राजसर का पता मिलता है आपकी फ्रेंडशिप की तो सब लोग बहुत तारीव करते हैं हाँ अब तुम भी हमारे साथ आज चुकी हो ना अब तुमको भी लोग वही डोड़ेंगे चाहना आज होगा मैं मुजिक हौल में वेट करता हूँ यूगाइस करियो रहा हूँ आपके बाए बाए गाइस मुजिक हौल में चलो मेरी लाइफ में एक शशी है तो मैं कितना खुश हूँ अगर तुम भी आ जाओगी तो चार चांद लग जाएंगे लव यो शशी बताओं या नहीं बताओं या नहीं तुम्हारी आँखों में जलकने वाला प्यार तुम्हारे मुझ से सुनना चाहता हूँ यह राजु सर्व यह राजु सर्व हाई हाई वह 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 तुचल अच्छल अच्छली मुझे भी देर हो रही है आल सी यू लेटा भाई हाई पापा उदास क्यों है पापा क्या बात है पानी पी लीजे वह वह क्या है बेटा विजे वाडा में ट्रांसफर हो गया है हमें दो दिन में जाना होगा यह अचानक से ट्रांसफर क्यों हुआ अचानक नहीं हुआ वह तो कब से क्या रह थी मैंने ही रोका हुआ था लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता जाना ही पड़ेगा और हाँ मैंने वहाँ पर कॉलेज भी देख लेया तुमारे लिए अचानक कॉलेज चेंज हो जाएगा तो मुश्किल होगी ना पापा इस सेमेस्टर तक होस्टर में रह कर पड़ लीती हूं तुम से दूर रहना पड़ा तो मैं अपनी जॉब ही छोड़ दूंगा पर तुमसे दूर नहीं रह पाऊँगा, बेटी ठीक है मैं ये जॉब ही छोड़ देता ये आप क्या बोड़ रहे हो जी इतनी छोटी सी बात पर जॉब क्यों छोड़ना है फिर भी तुम यहां रोकर क्यों पढ़ना चाहती हो वहां और बीच्छे कॉलेजिस है अरे तुम चुप रहो तुम बीश में मत बोलो ठीक है बैटी मैं जॉब से रिजाइन कर देता नहीं पापा मैं चलूँगी हाई शची क्या बात है बड़ी उदास लग रही है अरे बताओ कि तब ही तो पता चलेगा अचली मेरे पापा का विजयवाडा में ट्रांसफर हो गया है कल ही जाना होगा यह क्या अचानक से मैंने सोचा कि मुझे एक अच्छी म्यूजिक पाटनर मिल गए है और तुम जा भी रही हो वो तो ठीक है पर तुमने ये बात राजु को बताई कल से राजु को देखे भी न कैसे रह पाऊंगी ये सोच कर डर लग रहा है क्या तुम उसे प्यार करती हो तुम्हारी खामोशी से मुझे जवाब मिल गया तुमने उसे बताया तो क्या ये बाद शादी के बाद बताऊगी उसे नहीं ऐसे कुछ नहीं होगा शाम को तुम इने एकलाज पार्क में आजाना मैं उसे लेकर आता हूँ बाइदावे तुम जा रही हो जस्ट विजेवारा अमेरिका या लंडन नहीं जा रही हो राजु के लिए सिर्फ एक इंपोर्टेंट नहीं है बलकि हम तोनों है कोई एक भी नहीं रहा तो वह पाकल हो जाएगा तुम खोश होकर घर जाओ और शाम को जल्दी आजाना तुम क्या अस्रा है राजु मेरे साथ चल या हूँ आरे चलना बताता हूँ कम से कम ये तो बता की जाना का है बताओंगा तो मजा घराब हो जाएगा देख कर एंचोय करना बिना बता है कैसे जाएंगे यार उधर से लेफ्ट लेए अब किस तरफ आगे से रैट लेले अबे फोन किसका है याट का अब बेटा कहा हो तुम हलो डैट बोलो है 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 शशी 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 हारी कोई अबुलेंस का बलाओ राजो शशी तुमसे प्यार करते हैं शशी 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 किस शशी है हाँ घर चल घर पे चल चल तुम सब्रदस्ति क्यों कर रहे हो यह आ जाएगा सब्रदस्ति करनी पड़ेगी अपने प्यार से इसकी जिन्दगी खराब करती अरे अब क्या हो गया अब पचाई क्या है आज ही पुलिस सेशन जाकर आया हूँ इसकी हालत सोचता हूँ तो रात को नीन नहीं आती है मुझे अरे तुम इतना परिशान क्यों हो रहे हो मेरे होते हुए इसे कुछ नहीं होता हुआ ये बीएगा धूमेगा जहां चाहिए वहां लफडा करेगा ये सब तुम्हारी वज़े से हो रहा है और मैं अच्छे से कहा रहा हूँ तुम इसकी जिन्दगी से दूर हो जाओ अगर ये तुम्हारा बेटा होता है तो भी तुम क्या इस तरह से रहने देते है भाईया चलिए चलते हैं यहां से चलिए ये क्या बोल रहे हो ऐसी बाते क्यों कर रहे हो अरे मेरे लिए ये भी मेरे बेटे के जैसा ही है देखा, बहुत अच्छे से देखा, ये तुम्हारे सामने बिगड़ गया और तुम देखते रहे गए, इसको समझाने के बजाए इसके साथ पैट के दारू पीते हो, देखो मैं तुम्हारे साथ जगड़ा करने नहीं आया, बस अपने भाई को यहां से लेने आया हूँ, चल लेकिन पिटा, छोड़िये न मिया, ठीक तिन अगर मैं घर नहीं आया, तो आप मुझे डूंटे हुए यहां तक आगए, मेरे लिए तो आप हमेशा सोचते हैं, लेकिन, सेट का कौन है, कोई भी नहीं, शशी के मरने के बाद, सेट पूरी तरह से बदल चुके थे, शराब हे, कैसे कोई पीता है क्या सेट, बच्पन में उसने रोकर, मुझे में जीनने की आस जगाई थी, लेकिन अब तो वो आसे खत्म हो गई, अब कौन है मेरा, मैं तो हूँ ना, सेट मुझे अपना बेटा नहीं, बल्कि मैं उन्हें अपना पिता मानता हूँ, प्लीज, आप यहां से चले जाए बाया, बेटा, हूँ, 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 हूँ कल इतना सब होने के बावजूद, फिर भी यहाँ आयों बिटा, अगर वो आ जाएंगे तो बहुत गुसा करेंगे, महरबानी करके तुम जाओ, कल जो कुछ भी हुआ, उसके लिए मैं यहाँ आपचे जगडा करने नहीं आया, अभी मैं जिस सशी को देख रहा हूँ, दो साल पहले वाले शर्षी दोनों ही एक ही है, लेकिन दोनों का नेशर एक जैसा नहीं, प्लीस बता यहना अंटी क्या हुआ था, प्लीस, हमारी शर्षी को तुम पहले से जानते हो, लव यू शर्षी, अपने जान से भी जाधा प्यारे दोस शर्षी को मैं कमा चुका हूँ, लेकिन जिस शर्षी को मैं अपनी जान से भी जाधा चाहता हूँ, उसे गवाना नहीं चाहता. बताईये ना अंटी शशी के जाथ क्या हुआ था? उस दिन बहुत खुशी से एक इंपोर्टन काम कहकर गई थी. आपकी बेटी को ट्रॉमाटिक ब्रेन इंजुरी हुई है. उसके वज़े से borderline intellectual retard issue हुआ है. इसका मतलब क्या है, डॉक्टर? एवरेज में एक आम इंसान का IQ level 90 से 110 रहता है. लो एवरेज IQ level रहता है 80 से 90 के बीच. अब उनका IQ level 50 से भे कम है. आपकी बेटी physically 20 years की है और mentally बहुत छोटी सी बच्ची है. आपको उसका बहुत ध्यान रखना पड़ेगा. तब से हमने कई डॉक्टर्स को दिखाया, कई मन्दते मागी. लेकिन इसकी हालत में कोई बदलाब नहीं आया. मैं इस दुम्या में इसे कहीं भी लेके जाऊँगा. खुछ भी करूँगा. लेकिन मैं अपनी शशी को पहले जैसा मनाऊगा. प्लीज आउंटी, इसे मेरे साथ देज दीजे ना. क्या बोल रहे हो बेटा? इस हालत में रहने वारी लड़की को कोई भेजेगा क्या? आउंटी, प्लीज, समझने की कोशिश करिये ना. समझती हूँ, इसलिए जो हुआ वो सब कुछ बताया तुम्हें. वो आ जाएंगे, परिशान मत करो. अब तो शशी को तुम छोड़ दो, बेटा. प्लीज. मैं इससे प्यार करता हूँ, इसलिए आपने ऐसा बोला. अगर कहीं, जि मेरे पत्नी होती तो भी ऐसा ही बोलती आप. हाई. ये लो इसे रख लो. मेरे शकल क्या देख रहे हो, जाओ यांसे. मेरे शकल क्या देख रहे हो, जाओ यांसे. शशी, ये लो पीलो. अरे? इतना गुस्सा करने के बाद भी तुम वापिस आ गए, बेटा. गुस्सा करेंगे, मारेंगे, ये सोच के मैं इससे प्यार करना छोड़ दूं क्या? शशी भी मुझसे प्यार करती थी मैं जानता हूँ. अगर वो बातें इसे याद आ गई, तो सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा. प्लीज. लेकर जो बेटा. बेटा? जल्दी ही लोटाओंगा, अउंटी. चलो. रोकी का क्या हुगा? अरे उसका तो कपका गेम कर दिया ना. एक दिन उसने अपनों को टच कर दिया था. तो उसका बराबर गेम बजा दिया अपन है. भाई? अँए. अब हो है. शशी उस तरफ देखो. कामल का लग रहा है. उस देन इसको सरफ टच किया था. अँए. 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 यह, चाल हो जब वोग! अरो! चलो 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 ऊए! ब्राइब बार दुना! शषिर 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 ब्राइब बार दुना! ब्लीज जल्दी चलेएा शषिर सर आप ज्षिर रुके अब कैसी है वो मैं उसे बाहर लेकि गया ही क्यों अब बेटा तुम चिंता मत करो उसे कुछ भी नहीं होगा अब क्या है गणता सक्यादा सब्सक्राइब बेटी, बेटी, शचे बेटा क्या हुआ बेटी, बेटी रही है दॉक्टर यह अजानाक उठी और चक्कर खाकर गिर गई आप लोग बाहर वेट करिये आजा अगर मेरी बेटी को कुछ वाना तो मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं सर आप टेंशन मकलीजिये आपकी बेटी को कुछ नहीं होगा तुम कौन हो इसका भाई हूं भाई जब यह मेरी बेटी को लेकर गया था तो यह गलत कर रहा है तुमने इसे समझाया नहीं ओ अगर यह चिछोरा है तो इसका बड़ा भाई भी कितना बड़ा चिछोरा होगा अंकल आपका गुस्ता मुझपे है मुझे जो बोलना है बोलिए मेरे बाईया को कुछ मत बोलिए भा उससे एक इंजेक्शन दिया है थोला राउजी लगेगा एक दो घंटे बाद आव उसे लेकर जा सकते हैं थाइंक्यू डॉक्र इस ओके तुम अंदर जाकर शाशी को देखो चीक है मेरी बेटी की आग खुलने से पहले तुम यहाँ से चले जाओ अगर मुझे जाना ही होता तो जब आपने मेरे मूँ पे कॉफी फिकी थी तब ही मैं चला जाता मैं शशी से प्यार करता हूँ समझने की कोशिश करी अंकर जानता है मुझे ये बात दो साल पहले ही पता चल गए थी कि लेकिन मैं तुम्हें पसंद नहीं करता था लेकिन ये बाद उसे बता कर मैं उसे परिशान नहीं करना चाथा इसी लिए मैंने ट्रांसफर करा लिया था सोचा था दूर रहेगी तो तुम्हे भोल जाएगी लेकिन सब कुछ भोल जाएगी ऐसा नहीं सोचा था क्या कहा था कि तुम प्यार करते हो उससे मैं भी तो उससे बहुत प्यार करता हूँ बश्पन से मैं उसका सारे शोक पूरे करता आ रहा हूँ उसकी खुशिया पूरी करता आ रहा हूँ बहुत प्यार से पाला है उसे किसी को ऐसे उठा कर नहीं दे सकता आज तक उसे बेस्ट ही दिया है तुम जैसे लड़के का प्यार पाकर वो थोड़े दिन के लिए खुश हो सकती है लेकिन मेरे जैसा पिता उसे प्यार देकर पूरी जिन्द की खुशी दे सकता है यही सोचकर मैंने दो साल पहले उसके लिए राहुल को पसंद किया था मेरी बेटी मेरी जिगर का टुकड़ा है इसलिए मैं उसके अच्छे भविश के बारे में सोचता हूँ अगर तुम उससे प्यार करते हो हो तो उसकी अच्छा हुचा आओगे मड़ कर मowa बेटी आई है पीज Henry इन दो सालों में राजनाम का लड़का मेरे बारे में पूछने आया था तब नहीं नहीं बेटी कोई नहीं आया था क्यों कोई आया ता क्या कोई commanded माड़ इम्मा कवना साफ कर दिया क्या है चलो बिटी शाशी लोग दवाई खालो बिटा हम लोग जितने छोटे होते हैं हमारी प्रोब्लम्स भी उतनी कम होती है ना मा तुम क्यों परेशान हो जाती हम जानती हूं राज के लिए ना तुम्हारे पापा ने तुमसे जूट बोला है तुम्हें ढूनते हुए राज आया था मैं नहीं जानते तुम्हारे पापा ने उसमें क्या देखा पर मैंने तो तुम्हारे लिए सिर्फ और सिर्फ प्यार देखा है प्यार करते वक्त लड़की को पत्नी की तरह, शादी के बाद प्रेमीका की तरह देखने वाले आत्मी कम होते हैं, लेकिन राजू, तुम्हें ऐसे ही देखेगा आपने जब प्रपोस किया था, उसका जवाब देने से पहले ही, हमारे बीच इतनी दूरी आजाएगी नहीं सोचा था आपको देखे बिना, मैं दो दिन भी नहीं रह पाती थी, और ऐसे में अब दो साल कैसे रह गए, अब हमें दूर नहीं रहना चाहिए, शादी कर लेते हैं, चलिए शादी, तुम्हें लग रहा है दो दिन हुए, इसलिए तुम्हें ऐसा रेक्ट कर रही हो, मेरे लिए टू इयर्स का गैब है, दर असल हम दोनों के बीच में काफी कुछ बदल चुका है मैं नहीं मानती हूँ भरोसा और सच दोनों आखों की तरह होते हैं, पास रहते हुए भी कभी एक नहीं हो पाते है प्यार का मतलब यह नहीं कि मिल कर निभाया जाए, प्यार तो बिना शर्तों के होता है, यह कहिए कि असली प्रॉब्लम मेरे पापा है मेरे पापा एकसेप्ट नहीं करेंगे शादी के बाद वो पहले बहुत गुस्सा करेंगे लेकिन बाद में एकसेप्ट कर लेंगे अपने पापा के गुस्से के बारे में इतनी आसानी से बता दिया खाकर जानती किया हो अपने पापा के बारे में जब लोग कहते थे कि प्यार अंधा होता है तो मुझे हासी आती थी लेकिन तुम्हें देखने के बाद मुझे यकीन हो गया एक बार आगे खोल के देखो मुझसे कहीं जादा तुम्हारे पापा तुम्हें प्यार करते है बचपन से लेके अभी तक तुम्हारी सारी खुशियों पूरा करने की कुशिश करते रहे मैंने तो कुछ किया ही नहीं अगर मैं सच कहूँ तो उनके बीस साल के प्यार के आगे मेरा दो साल का प्यार कुछ भी नहीं है मैं तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ शशी हमसे प्यार करने वालों को कभी तकलीफ नहीं देना चाहिए पर अब तो आप मुझे तकलीफ दे रहे हैं न? सुनो बेटा, मेरी बात सुना मुंबाई मत जाओ बेटा, मेरी बात मानो बड़े, तुम तो समझाओ नहीं से जब कुछ करता नहीं थे तो सब चिलाते थे जब कुछ करने जा रहा हूं तो रोक क्यों रही हूं मा? बेटी शशी, यह देखो क्या बात है इतनी उदास क्यों बेटी? पसंद नहीं है? आपने जब पसंद कर ही लिया है तो पूछने का क्या फाइदा पापा? एक बात कहूं सुनोगे क्या? आपके पसंद के लड़के किसार शादी है इसलिए उसके चहरे पर खुशी नहीं है इस शादी में रौनक नहीं है ससुराल जाते वक्त हर लड़की रोते हुए ही जाती है अगर वही उसके पसंद से शादी हो तो वह बड़ी खुशी सजाती है कहां जा रहे हो? आप यहां कैसे? पहले यह बताओ कि कहां जा रहे हो कल आप नहीं तो मुझसे पुशा, क्या करते हो, कितना कमाते हो आप कितरह किसी और ने पूशा तो जवाब तो होना चाहिए ना इसलिए मुंबई जा रहा हूँ वैसे है आज आपकी बेटी की शादी है ना तो आप यहां क्या कर रहे है सारी लड़कियों के तरह मेरी बेटी ने भी प्यार किया उसकी शादी किसी अच्छे लड़के से कर दूँगा तो वो तुम्हें भूल जाएगी मैंने ऐसा सोचा था लेकिन जब शादी फिक्स होई तो पता चला कि वो खुश नहीं है पलकों पर रखकर पाला है मैने उसे शादी के बाद भी वो खुश रहे यही एक पिता की सोच होती है वो नहीं जानता कि इसके खुशी किसमे होती है पिता को लगता है कि वो अपनी बेटी के लिए अच्छा कर रहा है वैसे तुम मेरी बेटी से बहुत प्यार करते हो न फिर उसे ऐसे छोड़कर कैसे जा सकते हो तुमारा जब मैंने शशी को देखा वो मुझे लगा मेरी सिंदगी मिल गई और जब आपने बुला कि शशी को छोड़के चले जाओ तो मैंने शशी को नहीं छोड़ा अपनी सिंदगी को छोड़ा पश्पन मैं शशी को जो भी पसंद आता था मैं उसे देकर बहुत खुश होता था बड़ी होने के बाद उसकी खुशी जानते हुए भी उससे ना देकर रुला रहा हूँ शशी का होने वाला पती अच्छा पैसा कमाता हो उसके पास कार हो अच्छा घार हो यहीं मैंने सूचा था तुम्हारे पास वो सब कुछ नहीं है अपने दोस्त से किये हुए वादे के लिए मैंने अपना केरेक्टर बदल लिया शशी से इतना प्यार करते हो और उसकी शादी किसी और के साथ होने दे रहे हो तुम मेरी बीटी के लिए सही नहीं है उसे छोड़ दो मैंने ऐसा कहा तो तुम उसे छोड़ कर जा रहे हो सुनो ज्यादा माहन बनने की कोशिश मत करो मैं तुम्हारा गुनेगार हूँ मेरी बीटी से शादी कर लो अरे अंकल क्यों मुझसे माफी मांग रहे है चलो आओ मेरे साथ मैं जान सकता हूँ कि यह क्या चीज़ है अपना दर्द कम करने के लिए वाटर में कॉटर मिक्स कर दिया था अब तुम्हें कभी दर्द नहीं होगा अब इसकी ज़रूरत नहीं हूं मेटा अंध्यरा मिटाने के लिए चान कि तर है शशी तुम्हारी संदगी में आ गई है हूं हाँ हमसे जो प्यार करते हैं उन्हें कभी तक्लीफ नहीं देनी चाहिए बोला था ना तो फिर मुझे छोड़ कर क्यों जा रहे थे वो क्या है कि वह अत्रुथ और डेर का गीम खेल रहा था किस करने का डेर मिला तो मैं वापास आ गया में दिल हुआ दिवाणा प्यार में कि हुए ने जैना प्यार में प्यार में मौसम हुआ सुहाना